अर्जुन रामपाल और महर ही नहीं बल्कि इन सितारों ने भी शादी के कई साल बाद लिया था तलाक अर्जुन रामपाल और महर जेसिया अधिकारिक तौर पर अलग हो गए है बांदरा के फैमली कोट ने दोनों के तलाक को आपसे सहमती से मनजूरी दे दी है तलाक के बाद अर्जुन की दोनों बेटी या महर के पास रहेंगी हाला कि अर्जुन और महर तलाक की अर्जी देने के बाद से अलग रह रहे थे इन दोनों ने तलाक की अरजी 30 अपरेल 2019 को दी थी अरजुन और महर के अलावा कई ऐसे सितारे हैं जिनोंने शादी के कई साल बाद तलाक लिया जानिए उन सितारों के बारे में दिया मिर्जा ने शादी के 5 साल बाद साहिल सांगा से अलग होने का फैसला हाल ही में लिया है दिया ने सोशल मीडिया पर लंबा चोड़ा पोस्ट लिख कर इसकी जानकरी दी दिया के इस पोस्ट के बाद तहल का मच गया क्योंकि इस ऐलान के पहले ही दोनों रोमैंटिक हॉलिडे पर गए थे फरान अक्तर और अधुना की शादी साल 2000 में हुई थी 16 साल की शादी के बाद फरान और अधुना 2017 में अलग हो गए आप सिम्मत भेदो की वज़े से दोनों ने एक दूसरे से अलग होने का फैसला लिया फरान और अधुना की दो बेटिया है शाक्या और अकीरा तलाक के दो साल बाद फरान ने एक इंटेवि में बताया था कि कुछ भी आसान नहीं होता आप अपने बच्चों को बताए जो आपको लगता है कि आपका बच्चा सुनना नहीं चाता है वो कभी भी आसान नहीं होगा आपको अपने बच्चे के साथ इमांदर होना चाहिए क्योंकि वो मुर्ख नहीं है मलाइका अरोरा और अरबास खान ने शादी के 18 साल बाद तलाक लिया मलाइका और अरबास का एक बेटा अरहान खान है तलाक के बाद अरहान मलाइका के साथ ही रहते हैं हालाकि वो पिता अरबास के साथ भी कई बार नज़र आते हैं फिलहाल मलाइका अरजुन कपूर को डेट कर रही है तो वही अरबास जॉर्जिया को करिश्मा कपूर ने दिली के रहने वाले बिजनस्में संजे कपूर से 2003 में शादे के थी करिश्मा ने शादे के 11 साल बाद 2016 में तलाक लिया अब करिश्मा अपने दो बच्चों समायरा और कियान के साथ अकेले ही परवरिश कर रही है वहीं इसके बाद संजे ने गर्फरिंट प्रिया सचदेव से शादे कर ली सैफ अले खान ने 1991 में अपनी उम्रे से 12 साल बड़ी अमरिता सिंग से शादे कर ली थी दोनों की शादी मुस्लिम रिवास से हुई थी कई सारे विवादों के बाद दोनों के परिवार ने इन्हें अपना लिया था शादी के बाद अमरिता ने बॉलिवुट से दूरी बना ली थी 2004 में सैफ ने तलाक लिया अमृता से तलाक लेने की कई साल बाद सैफ ने करीना कपूर से शादी की